हेलो बच्चों, आज हम करने जा रहे हैं क्लास टेंथ की मैप सीरीज़, जिसमें आपके इम्पोर्टेंट जो मैप्स हैं उन सबको हम यहाँ पे बात करेंगे। सबसे पहले अगर हम बात करें तो Indian national congress के जो सेशंस हुए थे उनके बारे में आज हम बात करने जा रहे हैं। तो सबसे पहले अगर बात करते हैं तो जो Indian national congress का पहला जो सेशन हुआ था वो हुआ था आपका बॉम्बे में, जो कि हुआ था 1885 में। 28 दिसंबर 1885 को पहली बार Indian national congress जो है वो फाउंड की गई थी। ये की गई थी आपकी गोकुल दास तेजपाल संस्कृत कॉलेज में, गोकुल दास संस्कृत कॉलेज बॉम्बे में, जिसमें शुरुआत जब की गई थी तो 72 मेंबर्स थे, 72 डेलीगेट्स थे और ए, ए ओ ह्यूम जो थे उन्होंने एज्यूम किया था एज ए जनरल सेक्रेटरी और व्योमेश चंद्र बनर्जी कलकत्ता से ही पहले प्रेसिडेंट जो हैं Indian national congress के वो सिलेक्ट किए गए थे। व्योमेश चंद्र बनर्जी सबसे पहले जो है प्रेसिडेंट इलेक्ट किए गए थे Indian national congress के। तो ये था इम्पोर्टेंट आपके लिए। फर्स्ट जो है बॉम्बे में आपका सेशन हुआ है। इसके बाद अगर हम बात करते हैं तो आपके लिए जो इम्पोर्टेंट है वो है लखनऊ का जो सेशन था 1916 का। प्रेसिडेंट थे इस टाइम पे अंबिका चरण मजूमदार, अंबिका चरण मजूमदार इम्पोर्टेंट है आपके लिए। इसके अंदर जो किया गया था लखनऊ जो आपका सेशन था इसके अंदर लखनऊ पैक्ट एग्रीमेंट हुआ था, जिसके अंदर आपका Indian national congress और Indian National Congress and Muslim League के बीच में जो है सहमति यहाँ पे हुई थी। इसके बाद अगर हम थर्ड की बात करते हैं तो थर्ड आपका जो है 1920 में हुआ था सितंबर में कलकत्ता में, जिसके आपके प्रेसिडेंट थे लाला लाजपत राय। लाला लाजपत राय 1920 सितंबर में। 1920 में दो सेशन आपके होते हैं, एक होता है नागपुर में और एक होता है कोलकाता में। तो पहला जो है सितंबर में कोलकाता में हुआ था, जिसके अंदर बात की गई थी, रेजोल्यूशन हुआ था नॉन कॉपरेशन मूवमेंट का।
तो चलिए इसके बाद हम बात करते हैं इसी साल आपका दूसरा जो सेशन हुआ है दिसंबर 1920 में, दिसंबर 1920 में सेशन हुआ है आपका नागपुर में, जिसके अंदर क्या बात होती है आपका, इसके अंदर एग्रीमेंट किया जाता है नॉन कॉपरेशन पे, नॉन कॉपरेशन पे एग्रीमेंट किया जाता है। इसके बाद अगर हम बात करते हैं आपके 1920 के बाद की, 1927 में, 1927 में आपका होता है मद्रास में, जिसके आपके प्रेसिडेंट थे डॉक्टर अंसारी। डॉक्टर अंसारी मद्रास 1927 के अंदर जो आपका Indian national congress का सेशन हुआ उसके प्रेसिडेंट थे। इसके अंदर हुआ क्या है आपका, डिसाइड किया गया था कि साइमन कमीशन को बायकॉट किया जाए, बायकॉट साइमन कमीशन। इसके बाद हर एक स्टेज के ऊपर जो है बात की गई। मुस्लिम लीग और हिंदू महासभा ने डिसाइड किया था Indian national congress को ज्वाइन करना। अगर हम अभी इसी मैप की बात करें और लास्ट जो हमारा बचता है वो है लाहौर 1929 का, जो आपके लिए इम्पोर्टेंट है। 19 दिसंबर उन्नीस सौ उनतीस को आपका लाहौर का सेशन होता है, जिसके प्रेसिडेंट हैं आपके जवाहरलाल नेहरू, पंडित जवाहरलाल नेहरू आपके यहाँ के प्रेसिडेंट इस टाइम पे थे। और फर्स्ट टाइम इसी सेशन के बाद जो है थर्टी फर्स्ट दिसंबर को आपका जो है फ्लैग, तिरंगा जो था इंडिया का, वो होस्ट किया गया था। और होस्ट कहाँ पे किया गया था? रावी नदी। रावी नदी जो कहाँ पे, लाहौर में रावी नदी के किनारे जो है पहली बार फ्लैग होस्ट किया गया था 31 दिसंबर उन्नीस सौ उनतीस को। और इसके बाद ही कांग्रेस ने लोगों को कहा था फर्स्ट टाइम हम 26 जनवरी को इंडिपेंडेंस डे सेलिब्रेट करेंगे। तो ये थे स्टूडेंट्स आपका Indian national congress का आपका पहला मैप, Indian national congress के सेशंस जो आपके एग्ज़ाम के लिए 10th class के लिए बहुत ही ज़्यादा इम्पोर्टेंट है। अगर आपको अच्छी लगी है क्लास तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि आप डेली आपकी 10th class के मैप्स की सीरीज़ यहाँ पे आने वाली है। Thank you.